हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल the AVZ academy में। तो प्यारे बच्चों, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं data entry operation के सॉल्व Assignment. और आज का Assignment मैंने स्पेशली उन बच्चों के लिए बनाया है जिन्हें एग्ज़ाम देना है अप्रैल सन 2024 के अंदर या फिर अक्टूबर सन 2024 के अंदर। सेशन रहने वाला है 23 से 24 का। क्लास है आप लोगों की टेंथ और मीडियम है आप लोगों का हिंदी। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि भाई सब्जेक्ट है आप लोगों का data entry operation, जिसका पेपर कोड है 229। आइए सबसे पहले मैं आप लोगों को आपका क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ जो NIOS ओपन बोर्ड ने अप्रैल सन 2024 वाले बच्चों के लिए दिया है। तो यहाँ पर देखेंगे ये आप लोगों का न्यू क्वेश्चन पेपर है ट्यूटर मार्क Assignment का। आप इसे एक बार चेक कर लें और मैं आप लोगों को इसी क्वेश्चन पेपर का 100% सॉल्यूशन देने वाला हूं। और प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि आप लोग अगर इस वीडियो को देखकर अपना ट्यूटर मार्क Assignment बनाते हैं तो आप लोगों को मिलने वाले हैं 100% मार्क्स। प्यारे बच्चों, अगर आप हमसे अपना Assignment बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे हैंडराइटिंग में अपना Assignment भी बनवा सकते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल जाएं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, जिसका आंसर मैंने यहाँ पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आराम से इसको देखकर उतार सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो देखकर उतारने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत आ रही हो तो आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। PDF डाउनलोड करने के लिए जाना है आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नीचे की तरफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स है और वहां पर आप लोगों के लिए मैंने इसका डाउनलोड लिंक दे दिया है। आप उस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को इसका जो Assignment है हैंडराइटिंग में अगर आपको हमसे बनवाना है और अपना Assignment अपलोड भी करवाना है ताकि आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल सके, तो प्यारे बच्चों उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आप उतार लें। और प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों को इस सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए ताकि आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर सकें तो उसके लिए भी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो पिक्चर है इसे आप जो है इसका प्रिंट आउट निकलवा कर इसे पेस्ट कर दें ताकि आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल सकें। और अगर आप लोगों की पेंटिंग अच्छी है तो आप इसे बना भी सकते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर, उतार लें। एम एस वर्ड की चार प्रमुख विशेषताएं लिखिए, तो इसके आंसर को हमने बहुत अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है। इसी तरीके से मैंने बाकी सब्जेक्टों के भी ट्यूटर मार्क Assignment बना दिए हैं, कुछ का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। और अगर आप लोगों को हैंडराइटिंग में Assignment चाहिए तो प्लीज़ मुझे जो है WhatsApp पर बताएं, मैं आप लोगों के लिए Assignment बना दूंगा, फ्रंट पेज के साथ बनाऊंगा ताकि आप लोगों को बहुत अच्छे मार्क्स मिल सकें और आप सभी स्टूडेंट्स अच्छे नंबरों से पास भी हो सकें। प्यारे बच्चों, मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने WhatsApp group का लिंक भी दिया है ताकि जो है आप उस ग्रुप को ज्वाइन करके हमसे फ्री लाइव क्लासेस ले सकें, हमसे डिस्कस कर सकें, अपने दोस्तों के साथ बात कर सकें और जो है एग्ज़ाम नोट्स वगैरह भी ले सकें। तो आप जो है WhatsApp group को भी ज्वाइन कर लें और फेसबुक चैनल को भी ज्वाइन कर लें ताकि आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकें। ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर, आप देख लें। और प्यारे बच्चों, ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और प्रिंट आउट निकलवा कर इसको पेस्ट कर दें। ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स। और प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं दसवीं क्लास को बहुत अच्छे नंबरों से क्लियर करेंगे, अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे। और अगर आप लोगों को इसका प्रैक्टिकल चाहिए तो भी आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, एग्ज़ाम नोट्स के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, किसी भी तरह की हेल्प के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp नंबर है मेरा seven six seven eight six nine six one four two. देख लें, उतार लें। और प्यारे बच्चों, प्लीज़ आप जो है घबराएं नहीं, आप लोगों को परेशान नहीं होना है। अगर आप लोगों को किसी तरह की कोई दिक्कत आती है किसी भी सब्जेक्ट में तो आप WhatsApp group में अपने फ्रेंड से भी बात कर सकते हैं और मुझसे भी डायरेक्टली कॉल या फिर मैसेज पर बात कर सकते हैं। और अपना Assignment आपको अगर हमसे बनवाना है, अपलोड करवाने हैं, अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं तो आप जो है मुझे WhatsApp पर ज़रूर बताएं, मैं आप लोगों की हेल्प ज़रूर करूंगा। ये देखिए, यहाँ पर फिर दोबारा से एक ग्राफ बनाने के लिए दिया गया था क्वेश्चन में, हमने ग्राफ भी बना दिया है और एक्सप्लेन भी कर दिया है। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। शेयर कीजिए उन तमाम दोस्तों के साथ जिनका आप भला करना चाहते हैं, क्योंकि जब तक आप दूसरों का भला नहीं करेंगे भगवान भी आपकी हेल्प नहीं करेगा। तो सबसे पहले आप मेरा भला कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को जो है शेयर कीजिए ताकि उनका भी भला हो सके। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी बच्चे अच्छे नंबरों से ज़रूर पास होंगे और भगवान आपको ज़रूर अच्छे नंबरों से पास करवाएगा। Thank you for watching my video.